नमस्कार दोस्तों एक बर फिर से आप सभी का स्वागत है दोस्तों आज के इस क्लास में यूपित्र पलस्ती वीडियो एक्जाम के लिए महा जनपत काल से सम्मंधित कुछ मोस्ट इंपोर्टेंट प्रस्णों को देखेंगे सबसे पहले थियूरी सेक्षन को डिसकस करेंगे आप सभी लोग इस क्लास को फूरा ध्यान से देखिए क्योंकि यह क्लास आपके एक्जाम के लिए काफी ज्यादा इंपोर्टेंट है तो चलिए सबसे पहले थियूरी सेक्षन को देखते हैं देखे दोस्तों छठी सताब्दी इसापूर में भारत वर्ष 16 जनपदों में बटा हुआ था इसकी जानकारी हमें बौध गरंथ अंगुत्तर निकाय से मिलती है 16 जनपदों के बारे में जानकारी कहां से मिलती है अंगुत्तर निकाय से मिलती है 16 महा जनपदों के नाम निम्न है पहला है मगद, दूसरा है अंग, तीसरा है कासी, चौथा है कोसल, पांचवा है वज्जी, छठा है मल, सातवा है चेदी, आठवा है वत्स, नवा है कुरू, दसवा है पांचाल, इसके बाद है सूरसेन, फिर गांधार, कमभोज, असमक, अवंती, मज्स ये कुल, सोला महाजनपद है, इसके बारे में दोस्तो, अंगुत्तर निकाय में जानकारी दी गई है, अंगुत्तर निकाय क्या है, ये बाउध ग्रंथ है, चलिए, आगे बढ़ते हैं, छठी सताब्दी इसापूर्व का मज्स महाजनपद, राजस्थान में इस्तित्था मज्स महाजनपद कहां इस्तित्था, राजस्थान में इस्तित्था, और उजयन का प्राचीन नाम अवंतिका था, और समराट असोक ने सभी सोला महाजनपदों पर अधिकार कर लिया था, याद रखिएगा, समराट असोक ने सभी सोला महाजनपदों पर अधिकार कर लिया और छठी सदी के प्रारंभ में भारत का सरवाधिक सक्ति साली नगर मगध राज था तो अब मगध के बारे में कुछ महत्वूर तथ्य देखेंगे मगध की सबसे पहली या प्राचिन राजधानी गिरिबरस थी याद रखिएगा मगद की सबसे पहली या प्राचीन राजधानी गीरिब्रस थी मगद पर सबसे पहले बिम्बिसार आया और इसने हरयक वंस की अस्थापना की थी और इसके बाद सिसुनाग आया इसने नाग वंस की अस्थापना की थी नागवंस की अस्थापना सिसुनागने की थी इसके बाद महापदम नंद ने नंदवंस की अस्थापना की फिर नंदवंस के अंतिम सासक घना नंद को चंद्रगुप्त मौरिने पराजित करके मौर्यवंस की अस्थापना की पूछा जाता है नंदवंस की अस्थापना किस ने की थी तो याद रखिएगा नंदवंस की अस्थापना महापदम नंद ने की थी और मौर्य वंस की अस्थापना चंद्रगुप्त मौर्य ने की थी इसके बाद पुष्यमित्र ने सुंग वंस की अस्थापना की थी, वासुदेव ने कडव वंस की अस्थापना की, फिर सिमुक ने सातवाहन वंस की अस्थापना की और इसके बाद स्रीगुप्त ने गुप्त वंस की अस्थापना की थी अब यहां से दोस्तों हर्यक वंस के बारे में देखेंगे इसके बाद नंद वंस और फिर आपजेक्टिव प्रस्ण को स्वालू करेंगे देखें दोस्तों हर्यक वंस का संस्थापक बिम्बिसार था यह बहुत धर्म का अन्वियाई था इसके दर्बार में प्रसिद चिकिल्सक जीवक रहते थे जिन्हें भगवान बुद्ध का निजित चिकिल्सक के रूप में उनकी सेवा के लिए भेजा गया था और राज्या उढ़रोहन के लिए भिम्बिसार का पुत्र अजात संस्थापक बिम्बिसार था और विम्बिसार के दर्बार में एक प्रसिद चिकल्सक जिनका नाम जीवक था और दोस्तों याद रखिएगा इस बिंबिशार की हत्या इसी के पुत्र अजातसत्रू ने की थी और इस अजातसत्रू की हत्या इसके पुत्र उदाईन ने की थी सभी पॉइंट इंपोर्टेंट है ध्यान से देखते हुए चलिए इसी उदाइन ने गंगा और सोन नदियों के संगम पर पाटली पुत्र नगर किया स्थापना की थी सरप्रथम पाटली पुत्र का राजधानी के रूप में चैन उदाइन ने किया था अगला है दोस्तो नंदवंस नंदवंस का संथापक महा पदम नंद था नंदवंस के समय में मेशो दोनिया के सरदार सिकंदर ने भारत पर आक्रमन किया था सिकंदर ने पावरो राजा पोरस के साथ जेलम नदी के किनारे युद्ध लाड़ा था जो हाईडे स्पीज के युद्ध के नाम से जाना गया इसमें सिकंदर विजई हुआ था तो याद रखिएगा नंद बंस का संस्थापक महापदम नंद था अगला है दोस्तों सिकंदर की मृत्यु 323 इसापूर में ज्वर की वज़ा से बेबी लोन में हो गयी थी सिकंदर का समकालिन राजा घनानन था और नंद बंस का अंतिम सासक घनानन था इसी घनानन को चंद्रगुप्द मौर ने चानक किकी सहायता से पराजिक किया और किस ने की थी चंद्रगुप्द मौर ने की थी और सिकंदर का समकालिन राजा घनानन था सिकंदर की मृत्यु कहां हुई थी बेबी लोन में हुई थी और कब हुई थी 323 में हुई थी अब यहां से दोस्तों आपजेक्टिव प्रसन को स्वालव करेंगे, सभी प्रसन आप लोग ध्यान से देखिए 16 महा जनपदों की सुची किस्में उपलब्ध है? तो इसका जवाब है दोस्तों, अंगुत्तर निकाय में सोला महा जनपदों की सुची अंगुत्तर निकाय में प्लद है बी आपसन राइट है प्रथम मगद समराज का उतकर्स किस सदी में हुआ था देखे दोस्तों प्रथम मगद समराज का उतकर्स छठी सदी इसापूर में हुआ था बी आपसन राइट है छठी सदी के प्रारब म भारत का सरवाधिक सक्तिसाली नगर राज्य कौन था। देखे दोस्तों छटी सदी के प्रारब में भारत का सरवाधिक सक्तिसाली नगर मगध राज्य था। मत्सiva महाजनपध राजस्थान में इस सिथा बी आप सण राइट है। उजयन का प्राचीन नाम क्या था। righteous तो उजयन का प्राचीन नाम अवंतिका था। यहाँपर ए आप शन राइट है। नंदबंस का संस्थापक कौन था देखे।친़ नंदबंस का संस्थापक महा पど इसका जवाब है उदाइन द्वारा उदाइन द्वारा सरप्रथम पाटल पुत्र का राजधानी के रूप में चयन किया गया था इसका जवाब है उदाइन द्वारा इसका जवाब है उदाइन उदाइन ने गंगायों सोन नदियों के संगम पर पाटल पुत्र नगर की अस्थापना की थी अगला है सिकंदर यों पोरस की सेनाओने निम्न में से किस नदी के आमने सामने वाले तटो पर पड़ाव डाला हुआ था इसका जवाब है दोस्तों ज सिकंदर की मृत्यू बेवी लोन में हुई थी बी आप्सन राइट है निम्न में से मगद का कौन सा राजा सिकंदर का समकालिन था देखे दोस्तों घनानंद ये सिकंदर का समकालिन था यहाँ पर बी आप्सन राइट है अगला है मगद के किस प्रारंभिक सासक ने राज्य द्वारा मारा गया इसका जवाब है दोस्तो अजात सत्रू अजात सत्रू ने राज्या रोहन के लिए अपने पिता की हत्या की थी और इसी कारण अपने पुत्र द्वारा मारा गया था यहाँ पर B आप्शन राइट है अगला है सिकंदर के आकरमर के समय उत्तर भारत पर नि बिम्बिसार के दरबार में उस प्रसिद्र चिकेशक का क्या नाम था जो भगवान बुद्ध के निजी चिकेशकते तो इनका नाम दोस्तों जीवक था यहाँ पर C.A.P.S.N. राइट है हर्यकवंस की अस्थापना किसने की थी देखे दोस्तों राइच की अस्थापना बिम् उम्मीद है यह वीडियो आपको अच्छा लगा है तो चैनल को सब्सक्राइब करिए दोसों सेर करिए और कमेंट मिलेकर जरूर उताइए वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद